चलिए मॉडल वर्ब में आज हम समझेंगे COULD के सभी यूजेस को, और आई होप आपने कैन वाले सारे यूजेस समझा होगा और कैन का जो सब यूज था वो भी आपने समझा होगा। तो चलिए COULD को समझते हैं। The modal verb COULD serves multiple functions such as expressing, uh, past ability, यानी कि COULD का इस्तेमाल आप past ability के लिए करते हैं, पॉसिबिलिटी के लिए करते हैं, पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए करते हैं, सजेशंस के लिए करते हैं और कंडीशनल सिचुएशन को बताने के लिए करते हैं। यानी ये सारे यूजेस हो गए जो आज हम डिस्कस करेंगे मॉडल वर्ब COULD का। तो बिफोर आई गो फर्दर पहले हम स्ट्रक्चर समझ लेते हैं जो हमें सेंटेंस फ्रेम करने में हेल्प करेगा। सब्जेक्ट COULD V1 object, पहला आपका पॉजिटिव हो गया। नेगेटिव की बात करेंगे तो सब्जेक्ट लगाइएगा और सब्जेक्ट के बाद आएगा कुडंट, फिर V1 plus object. आप चाहें तो COULD नॉट लिखिए, कोई इश्यू नहीं है। यानी कि आपने देख लिया कि सर ने कुडंट लिखा है तो कुडंट ही चलेगा, नहीं, आप COULD नॉट लिख सकते हैं। इंटेरोगेटिव की बात करेंगे तो सब्जेक्ट से पहले COULD आ जाएगा, बाद में V1 object और लिखते समय क्वेश्चन मार्क जरूर लगाइएगा, ठीक है। नेगेटिव इंटेरोगेटिव की बात करेंगे तो कुडंट से स्टार्ट करिएगा, या आप ऐसा कर सकते हैं कि COULD यहां पर लिख दीजिए और नॉट सब्जेक्ट के बाद में लिख दीजिए तो भी सही हो जाएगा, ये बड़ा कोई मैटर नहीं है। फिर V1 और फिर ऑब्जेक्ट और फिर लास्ट में क्वेश्चन मार्क। तो ये चार तरह के सेंटेंसेस जनरली हम बनाते हैं, तो उनके यूजेस के लिए, उनके ट्रांसलेशन के लिए स्ट्रक्चर आपकी हेल्प करेगा। आते हैं सबसे पहले पास्ट एबिलिटी को समझते हैं कि कैसे हम पास्ट एबिलिटी, अ, COULD से बता सकते हैं। COULD is used to talk about someone's ability to do something in the past, यानी किसी के पास ये एबिलिटी था कि वो कोई काम पास्ट में कर सकता था। It indicates what was possible or what someone was capable of doing at some point in time in the past. यानी कि पास्ट में कोई ऐसा पॉइंट ऑफ टाइम रहा होगा जिस पर्टिकुलर टाइम पे वो इंसान कुछ कर सकता था। आप COULD का यूज करते हैं। देखिए अब यही वाली चीजें जब मैंने आपको COULD के और was were able to और मैनेज टू के बारे में बताया था, तो आई होप ये चीजें आप समझ पाएंगे पूरे की पूरी तरह से कि क्यों वाज, अ, COULD अकेले इस्तेमाल नहीं होता है। देखिए हमने स्ट्रक्चर कैसे बनाया है। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर COULD प्लस we one, फिर ऑब्जेक्ट, फिर आएगा व्हेन वाली क्लॉज, फिर subject V two, was were, या अगर आप चाहें तो वाज वर भी लगा सकते हैं सेंटेंस फ्रेमिंग के लिए, या वी टू प्लस ऑब्जेक्ट आएगा, ठीक है। तो देखिएगा कि COULD का यूज सिंगल सेंटेंस से कभी पास्ट की एबिलिटी नहीं बताते। आई COULD do that, अरे बोलते भाई आजकल तो हर लाइक फेसबुक, इंस्टाग्राम, फेस, यूट्यूब हर जगह चल रहा है, आई COULD do that. और स्पोकन english समझिए, मैं आपको ऐसे सेंटेंसेस बनाना सिखाता हूं, बेवकूफ बना रहे हो आपको। कोई ऐसा सेंटेंस नहीं होता I could do that, I could speak English, गलत सेंटेंस है ये, कहीं इस्तेमाल नहीं होता है। मैंने लास्ट वीडियो में रेफरेंस भी आपको दिया है कि किस वजह से इस्तेमाल नहीं होता है।
अगर कोई काम आप पर्टिकुलर सिचुएशन में कर पा रहे हैं तो उसके लिए COULD का यूज नहीं होगा, ठीक है। COULD का यूज करेंगे आप किसके साथ, वी टू वर्ब के साथ या वाज वर्ब। कभी-कभी ना अंदर से मुझे बड़ा इरिटेशन होता है क्योंकि द वे आई टीच वो बड़ा डिफरेंट है लोगों से, ठीक है। She could swim when she was 5 years old. वह 5 साल की उम्र में तैर सकती थी, यानी अब हमने एक पॉइंट बना दिया कि जब वो 5 साल की थी तब तैर सकती थी, अब नहीं। क्लियर हुआ? I could play the piano when I was a child. जब मैं बचपन में पियानो बजा सकता था, यानी जब मैं बच्चा था तो मैं पियानो बजा सकता था, तब यूज आप COULD का करिएगा। अगर कोई यहां तक कह दे और बोले आपको सर सेंटेंस सही है, बोले क्यों बकवास कर रहे हो, अंग्रेजी का सत्यानाश, अंग्रेजी का मुर्दाबाद करने के तुले हुए हो, ऐसा कोई अंग्रेजी नहीं होता, इस बात का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं पॉसिबिलिटी और suggestion. COULD can express a possibility or suggestion, often implying a sense of uncertainty or hypothetical situation. It shows that something is possible but not definite. Possible तो है लेकिन डेफिनेट नहीं है। It could rain later, so take an umbrella. अब देखिएगा यहां पर COULD past में नहीं, यहां सर प्रेजेंट में कह रहा है। देखिए ये जो लास्ट पॉइंट अगर आप समझ पाए तो ये सेंटेंसेस के एग्जांपल्स जो दिए हुए ना, ये आपको बेहतर समझ में आएगा। समथिंग इज पॉसिबल बट मैं डेफिनेट नहीं हूं, या वो चीजें डेफिनेट नहीं है कि होगा, आप COULD का यूज करिए। देखिए it could rain later, take an umbrella, so take an umbrella, यानी हम कह रहे हैं आगे वाले को भाई बारिश हो सकती है, but I am not sure about that, मैं बिल्कुल उस लिए सर्टेन नहीं हूं, डेफिनेट नहीं हूं। You could try restarting the computer to fix the problem, यानी मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आ रहा है कंप्यूटर में और कोई दोस्त आपका ये सलाह दे रहा है कि यार रिस्टार्ट करके देख लेना, हिंदी में बोलते हैं ना रिस्टार्ट करके देख ले, तो यानी वो सिर्फ इतना कह रहा है कि ऐसा हो सकता है, but I am not definite, I am not sure, हो सकता है सही भी हो जाए ना भी हो जाए। तो आई होप ये पॉसिबिलिटी और सजेशन आपको समझ में आया कि आप किसी को ये कह रहे हो यार you could you could talk to the principal. Sir ये पास्ट नहीं है, अभी समझ में आ गया आपको कि क्यों मैं बोल रहा था कि भैया पास्ट की एबिलिटी बताने के लिए सिंगल सेंटेंस नहीं बनाते हैं। आई COULD डू दैट. तो सर ये मैं अपने बारे में पॉसिबिलिटी बता रहा हूं, अपने आप को सजेस्ट कर रहा हूं, मैं ऐसा कर सकता हूं। I could do this sir, I could speak English in front of a crowd. Sir मैं ये आपको बता रहा हूं कि ऐसा मैं कर सकता हूं। This is not past, this is present. और दम भैया क्या बोला, खूबसूरत लोग हैं, हैंडसम लोग हैं, तो उनका क्या है, वो तो चल जाएगा, ठीक है। तो आई होप अब आपको पूरा क्लियर हो गया कि COULD का यूज सिंगल सेंटेंस वाला सही क्यों नहीं होगा पास्ट के लिए, क्योंकि वो प्रेजेंट का पॉसिबिलिटी और सजेशन बन जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े।
Hypothetical situation. COULD is uh, often used in conditional sentence to express what might happen under a certain conditions. यानी एक कंडीशन से उस हिसाब से क्या हो सकता है। It suggests that something is possible but depends on a condition begin meet, uh, being meet, uh, met. यानी कि वो कंडीशन हो जाए उस वजह से ऐसा हो सकता है। अगेन पॉसिबिलिटी की बात कर रहा हूं मैं, देखिएगा कैसे यूज करेंगे। एक कंडीशन में V2 आएगा और दूसरे तरफ क्या आएगा, COULD प्लस V1 आएगा, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कि ये जो टाइम होगा इसका प्रेजेंट और फ्यूचर होगा। सब उल्लू बना रहे हैं, मैं क्या कर सकता हूं इसमें, कोई हेल्प नहीं कर सकता। आप रील्स देखिए और रील्स से सीखिए, इतना बड़ा कॉन्सेप्ट तो आपको समझ में आएगा नहीं। If I had more time I could help you with your project. अगर मेरे पास अधिक समय होता तो मैं आपकी परियोजनाओं में मदद कर सकता था, ठीक है। यानी अभी बोल रहे हैं हम, अभी आपका प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ नहीं, अभी बोल सकते यार कर सकता था यार मैं, बट मेरे पास टाइम की कमी है, इसी वजह से नहीं कर पा रहा हूं। We could go to the park if it stopped raining. अगर बारिश रुक जाए तो हम पार्क जा सकते हैं, यानी पॉसिबिलिटी है ऐसा, और वो डिपेंड कर रहा है, यानी ये जो रिजल्ट है ये डिपेंड कर रहा है कि बारिश रुक जाए फिर ऐसा हो सकता है। आई होप हाइपोथेटिकल सिचुएशंस भी आपको समझ में आ गए। तो आगे बढ़ते हैं। COULD be plus ING, ठीक है, ये होता है कंटिन्यूअस फॉर्म। कैसा फॉर्म होगा ये? कंटिन्यूअस फॉर्म होगा। जरा समझिएगा। COULD be plus ing is used to express possibility of an action happening at the present moment or in future. यानी या तो अभी हो रहा होगा या फ्यूचर में ऐसा हो रहा होगा, ठीक है। It indicates that something is likely occurring now or might occur over a period of time. यानी या तो अभी या बाद में ऐसा होने की संभावना है। It is often used when the speaker is speculating or suggesting what might be happening. यानी वो तो या तो ऐसा आशा कर रहा है या वैसा सजेस्ट कर रहा है कि ऐसा शायद होना चाहिए या ऐसा हो रहा होगा। अगेन COULD यहां पर सिंगल सेंटेंस में आप यूज करने वाले तो अगेन प्रेजेंट टाइम होगा, पास्ट टाइम नहीं होगा। She could be working late tonight. वह आज रात देर तक काम कर सकती है या करती रहेगी। हिंदी कुछ ऐसा भी हो सकता है कि वो आज रात देर रात तक काम करती रहेगी। They could be planning a surprise party for you. वो आपके लिए एक सरप्राइज पार्टी की योजना बना रहे हो सकते हैं। तो ये चीजें प्रेजेंट में हो सकता है, ऐसा हम स्पेकुलेट कर रहे हैं, ऐसा हम सजेस्ट कर रहे हैं। आई होप समझ में आया। मैं यहां पर COULD हैव के बारे में बताने वाला था अभी बस कि COULD हैव को चलिए समझते हैं। ये होता है पास्ट पॉसिबिलिटी और रिग्रेट। क्या होगा? पास्ट की पॉसिबिलिटी या रिग्रेट को बताएंगे। Is used to talk about a past possibility that did not actually happen, जो वास्तविक में हुआ नहीं। It often implies regret और क्रिटिसिज्म, यानी किसी को आप रिग्रेट कर रहे हैं या पछता रहे हैं या आप किसी को डांट फटकार लग रहा है, लगा रहे हैं, ठीक है, क्रिटिसाइज कर रहे हैं किसी को।
Suggesting that something was possible in the past but did not occur. ऐसा हो सकता था लेकिन नहीं हुआ, इस वजह से आपको डांट फटकार लग रही है, आपको क्रिटिसाइज किया जा रहा है या आप खुद में पछतावा कर रहे हैं। This form is frequently used in hypothetical scenarios और टू एक्सप्रेस मिस्ड अपॉर्चुनिटीज, यानी मौका था आपके पास लेकिन आपने ऐसा किया नहीं। I could have helped you if I had known you were in trouble. मैं आपकी मदद कर दिया होता अगर तुम ट्रबल, मुझे पता चल जाता कि तुम ट्रबल में हो, यानी अगर मुझे पता होता कि आप परेशानी में हैं तो मैं आपकी मदद कर सकता था। यानी कि अब मैं रिग्रेट कर रहा हूं, अब मुझे रिग्रेट फील हो रहा है कि यार मैं ऐसा कर सकता था। And he could have won the race if he had trained harder. अगर उसने अधिक मेहनत की होती तो वह दौड़ सकता था। अब उसको लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं, यार if you, uh, if you had studied harder you could have got 95% marks. अब आपको डांट लग रही है कि यार मन लगा के पढ़ लेते ना, मेहनत से पढ़ लेते ना तो उनको 95% मार्क आ सकते थे। अब नहीं आए मार्क्स, अब आपको डांट पड़ रही है। तो आई होप COULD हैव जब कंडीशनल में यूज करेंगे, ये भी आपका थर्ड कंडीशनल होता है, तो अगर आप थर्ड कंडीशनल में यूज करेंगे तो ये आपको रिग्रेट और क्रिटिसिज्म का सेंस देगा। ये चीज समझिए, सिर्फ हिंदी रट्टा मत लगाइए, मैं ऐसा कर सकता था, मैं ऐसा कर पाऊंगा, कुछ इस तरीके से सेंस आपको आजकल वीडियो मिल रहे हैं। तो प्लीज अवॉइड कीजिए अपने आप को ये सब चीजों से। english सीखिए, तरीके से सीखिए, english का मजाक ना बनने दीजिए ना बनाइए, ठीक है। चलिए धन्यवाद आप सभी का। लाइक शेयर करिए वीडियो को, आप लोग जितना ज्यादा कर सकते हैं शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, उनको भी बेनिफिट हो। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो please do subscribe to my channel English with Ranjan और लोगों के साथ शेयर भी करिए। धन्यवाद।